Class 11 chapter number 20 geometric progression RD Sharma का हम एमसीक्यू कर रहे थे। एमसीक्यू का नेक्स्ट मतलब हमने क्वेश्चन नंबर 6 तक कर लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7 है the fractional value of 2.357। Basically यहाँ पे ना इस पर रिकरिंग है, ठीक है, मतलब इस पर बार है, तो हमको इस नंबर को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। हम्म, तो मेरे हिसाब से ये वाला ऑप्शन हो जाएगा, देखते हैं। और देखो पहले ना मैं, अब हम जैसे छोटी क्लासों में करते थे पहले आपको वैसे बता देता हूँ। अब देखो तो आप इसको x ले लो, x लोगे तो ये हो जाएगा 2.357 पर बार। तो बेसिकली हम इसे क्या लिख सकते हैं, अब देखो बार मतलब ये जो चीज़ है ना रिपीट करेगी, 357 फिर से आएगी 357 फिर से 357 and up to so on, ये चलता जाएगा। अब, अब देखो कितनी डिजिट रिपीट कर रहा है, 3 डिजिट रिपीट कर रहा है ना, तो आप 1000 से मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा two five three two three five seven point three five seven three five seven and up to so on, ठीक है। I hope आपको यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब इस दस थाउजेंड से ही तो मल्टीप्लाई करा है। अब आप देखो, अब जब आप इन दोनों को माइनस करोगे तो क्या होगा, इन दोनों को माइनस करोगे तो आप देखो ये वाले सारे टर्म्स तो जीरो हो जाएंगे। भैया आपने तो नहीं नहीं भैया जीरो नहीं हो पाएंगे, क्यों? क्योंकि आपने ना एक टर्म इधर ले आया है। आप देखो यहाँ पे आपने एक टर्म इधर ले आया, ठीक है, मैंने मान लिया कि मैंने एक टर्म इधर ले आया, लेकिन वो टर्म्स कितने हैं ज़रा बताना भैया, वो तो इन्फिनिटी टर्म्स है। अच्छा ठीक है, इन्फिनिटी टर्म्स है, अगर मैंने इन्फिनिटी में से एक निकाल लिया तो क्या ही फ़र्क पड़ना है, वो फिर भी इन्फिनिटी होता है। इन्फिनिटी माइनस वन क्या होता है, इन्फिनिटी ही तो होता है, इन्फिनिटी ही होता है ना, तो ये भी इन्फिनिटी ये भी इन्फिनिटी, तो फाइनली इन दोनों को जब हम माइनस करेंगे तो ये सारे जीरो हो जाएंगे, और इनको माइनस कर लो तो ये हो जाएगा minus nine hundred ninety nine x, और इसको माइनस करोगे तो two three five seven minus two, ये हो जाएगा two three five five minus का, ये माइनस और ये माइनस कैंसिल, तो एक्स हो जाएगा two three five five upon में नाइन। बेसिकली ये जो मेथड है ना ये ज़्यादा इजी है एज़ कंपेयर टू हम यहाँ पर जो करते हैं, ठीक है। फिर भी हम जीपी पढ़ रहे हैं तो हम इसे जीपी से ही करेंगे। तो आप देख लो आंसर ये होगा। और आप ऐसे भी खुद भी सोच सकते थे, क्योंकि जब भी आता है ना तो ये वाला ऑप्शन तो ऐसे भी नहीं होने वाला था, कैसे नहीं हो सकता था? क्योंकि हम क्या करते हैं, नीचे वन थाउजेंड वन तो आता ही नहीं, क्योंकि हम कभी भी ऐड तो करते नहीं है इन्हें, हमेशा करते हैं क्या, सब्ट्रैक्ट करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं तो वन थाउजेंड और वन जब ये दोनों ऐड होंगे तब आएंगे ना, सब्ट्रैक्ट करने पे तो नहीं आने वाले, और जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो नाइन नाइन्टी सेवन भी नहीं आएंगे, तो ये वाला ऑप्शन भी नहीं हट जाता है, ठीक है। तो हम ऐसे भी डायरेक्टली इसी को भी हम कर सकते थे, ठीक है। तो आप देख लो, फिर हम नहीं, अब देख लो क्या मेथड वन, ये मेथड टू था, मतलब यही बेसिकली मेथड वन है, ये है मेथड टू। तो अब देखो हम इसे जीपी की मदद से कैसे करेंगे। ये two point two point three five seven, मतलब यह है two point three five seven, three five seven, three five seven and up to so on. ये कितनी बार रिपीट हो रहा है नहीं पता भैया, मतलब इनफाइनाइट टाइम्स रिपीट हो रहा है, नहीं पता। तो हम इसे बेसिक इसे लिख सकते हैं ना, two, two plus zero point three five seven, three five seven, three five seven and up to so on. अब देखो अगर आप हम टू पॉइंट इस, इसको हम ये लिख सकते हैं ना, अगर आपको नहीं पता चले तो आप क्या करो, इन दोनों को ऐड करके देखो यही बनेगा वापस से, ठीक है। इसी तरह से अब हम इसको क्या लिखेंगे, अब देखो रिपीट क्या हो रहा है, थ्री फाइव सेवन, तो इसे हम लिखेंगे zero point three five seven plus zero point zero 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 three five seven plus zero point zero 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 three five seven and up to so on. हमने क्या करा, पहले इसे लिखा, फिर इसे लिखा, फिर इसे लिखा, ठीक है। अब इन सारे को ऐड करोगे ना तो वापस से यही बन जाएगा। आप चाहो तो ऐड करके देख सकते हो, मैं अब दिखा देता हूँ थोड़ा सा आपको। ये है zero point three five seven, ये है zero point zero zero three five seven, ये है zero point zero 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 three five seven. जब आपने इनको ऐड करा तो ये हो जाएगा seven five three seven five three और ये हो जाएगा सेवन फाइव थ्री। क्या बोल रहा हूँ यार, three five seven three five seven three five और ये हो गया जीरो पॉइंट। तो आप देखिए वापस से यही बन गया, ठीक है, वापस से यही बन गया। तो हम इस चीज़ को ये लिख सकते हैं। अब आप क्या करो, इस पॉइंट को हटा दो तो ये हो जाएगा थ्री फाइव सेवन अपॉन में थाउजेंड। यहाँ से ये पॉइंट हटाओगे तो थ्री फाइव सेवन अपॉन में क्या आएगा, सिक्स ज़ीरो आएंगे। इसी तरह से आपने ये पॉइंट को हटाया तो ये हो गया थ्री फाइव सेवन अपॉन में नाइन ज़ीरो आ जाएंगे। अब देखो one two three four five six seven eight nine, ठीक है, and up to so on. अब आप देखो इनमें आप क्या करो, थ्री फाइव सेवन को कॉमन करो, थ्री फाइव सेवन कॉमन करा, अंदर बचा, इसको आप लिख सकते हो टेन का क्यूब, इसको लिख सकते हो टेन की पावर सिक्स, इसको लिख सकते हो टेन के power nine, and up to so on. अब हम यहाँ पे ना इनफाइनाइट सीरीज का फॉर्मूला लगा दो। अब देखो ये ध्यान से देखो, ये जीपी में है। अब सेकेंड टर्म को डिवाइड करो फर्स्ट टर्म से, one upon ten raise to power six upon one upon ten raise to power three, when bases are same powers are subtracted, six minus three three हो जाएगा। इसी तरह से आप इन दोनों को डिवाइड करोगे, ये बना है one upon ten raise to power three, ये हो जाएगा one upon ten raise to power nine upon में one upon ten raise to power six, when bases are same powers are subtracted, nine minus six three हो जाएगा, तो ये भी हो गया one upon ten raise to power three. अब देखो रेशियो क्या आ रहा है, सेम आ रहा है, अगर रेशियो सेम आए तो सीरीज किस में हो जाता है, जीपी में हो जाता है। और जी और अगर कोई सीरीज जीपी है और उसका सम हमें इनफाइनाइट टर्म तक निकालना है तो फॉर्मूला क्या होता है, A upon one minus R. तो अब देखो इस सीरीज का सम मैं यहाँ पे निकाल दूँ, निकाल देता हूँ। तो अब देखो ए, ए है, ए है, ये है first term, this is A, A है one upon ten cube, one upon ten cube upon one minus R, R है वन अपॉन टेन क्यूब। तो ये एलसीएम लोगे तो ये हो जाएगा वन अपॉन टेन क्यूब, ये इधर गया तो टेन क्यूब मतलब thousand, thousand minus one upon ten cube, ten cube से टेन क्यूब कैंसिल, ये हो गया one upon nine hundred ninety nine. तो ये हो जाएगा two plus three five seven, इसको सॉल्व करके क्या आ रहा है नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन। इसको इधर करो, इसको आप इधर मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा एटीन, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करो, हम्म, एटीन और फिर एटीन, ये बनेगा प्लस में थ्री फाइव सेवन अपॉन में नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन। तो अब फाइनली सॉल्व करना तो ये हो जाएगा टू थ्री फाइव फाइव अपॉन में नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन, मतलब यही बन जाएगा। ठीक है, तो एक तो मेथड ये हो गया और ये एक मेथड ये हो गया।
Next next question number eight है, if pth, qth and rth terms of an AP are in GP then the common ratio of this GP is. हमें बताना है कि ऐसे जीपी का मतलब इस जीपी का कॉमन रेशियो क्या होगा। तो आप देखो पीएथ टर्म को आप किससे डिनोट करते हो, एपी से, क्यूएथ टर्म को ए क्यू से, आरएथ टर्म को ए आर से, ठीक है। ये किसमें है, pth, qth, rth term are in GP, ठीक है। लेकिन किसके हैं A P, P, A Q, A R क्या है, तो are terms of an AP, ये किसके टर्म्स हैं, तो एपी के टर्म्स हैं, ठीक है। अब आप देखो एपी का जनरल टर्म क्या होता है, एपी का जनरल टर्म होता है A plus N minus one D, यही होता है। तो आप देखो एपी क्या बनेगा, आप कंपेयर करो एन के जगह क्या है, पी है, तो यहाँ पे पी रिप्लेस कर दो, तो ये हो जाएगा A plus P minus one D. A Q क्या होगा, आप कंपेयर करो एन के जगह क्या है, क्यू है, तो क्यू रिप्लेस कर दो, A plus Q minus one D. A R, आप कंपेयर करो एन के जगह क्या है, आर है, तो वहाँ पे आर रिप्लेस कर दो, A plus R minus one D, ठीक है। अब आप देखो ये किसके टर्म्स है, जीपी के है ना, तो जीपी के टर्म्स कैसे होते हैं, A, A R A R, A R square, A R cube and up to so on, इस टाइप के टर्म्स होते हैं। तो आप इसको ऐसे ही सपोज, सपोज कर लो। अब आप देखो यहाँ पे ना स्मॉल are तो यूज हो चुके हैं और स्मॉल are भी यूज हो गया है, तो हम क्या करेंगे, डिफरेंस क्रिएट करने के लिए कैपिटल ए यूज कर लेते हैं और आर, तो ये हो जाएगा capital A R capital A R square, ठीक है। बेसिकली हमें यहाँ पे ना ये आर कैलकुलेट करना है, ये वाला आर, तो कैसे करेंगे आप देखो, तो आप इनको इनका कुछ नाम दे दो, इसे फर्स्ट दे दो, इसे सेकेंड, इसे थर्ड, ठीक है। अब आप इन दोनों को माइनस करो, तो इक्वेशन वन, इक्वेशन टू और इक्वेशन वन को हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं। इससे क्या होगा, आप करेंगे तो देखो पहले हम देखो ए आर माइनस ए करोगे तो ये ए और ये ए कैंसिल हो जाएगा, ये बनेगा P minus one minus Q minus one, और इन दोनों में डी भी कॉमन था तो हमने डी भी कॉमन कर लिए। अब आप देखो इससे क्या बेनिफिट होने वाला है, हम ना इन दोनों को माइनस करेंगे, ये इन दोनों में से किसी को भी माइनस कर लेंगे। Let us suppose है कि हमने इन दोनों को माइनस कर लिया, ठीक है, थर्ड और सेकेंड को माइनस कर लिया, तो यहाँ से ए फिर कैंसिल हो जाएगा, ये वाला डी वाला आएगा टर्म और ये वाला, तो आप देखो इनमें ए कॉमन, इनमें भी ए कॉमन रहेगा, तो ए ए कैंसिल होगा, डी डी भी कैंसिल होगा, तो फाइनली इक्वेशन किसमें बनेगा, एट द एंड इक्वेशन सिर्फ आर में रह जाएगा, तो वहाँ से हम आर सॉल्व कर लेंगे, दैट इज इट। अब देखो मैं करूँगा ना तो आपको ज़्यादा क्लियर होगा। तो आप इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करो, equation third minus equation second, मैंने इसको सॉल्व ही नहीं करा। अब देखो इन दोनों में ए कॉमन है तो ए कॉमन कर लो, तो ए आर माइनस वन, और आप देखो विच इज इक्वल टू, इसको जब आप सॉल्व करोगे तो ये होगा पी माइनस वन, अंदर माइनस से मल्टीप्लाई करोगे माइनस क्यू माइनस वन, तो ये प्लस वन, ये वन से one cancel, P minus Q D, ठीक है। इसी तरह से आप इन दोनों को माइनस करोगे तो A R square minus A R which is equal to, इन दोनों को माइनस करा, ए से ए कैंसिल, इन दोनों को माइनस, मतलब इसको इससे माइनस कर रहे हैं, तो R minus one D minus Q minus one D, ठीक है। और आप देखो हमने टू में से वन को माइनस करा तो यहाँ पे आएगा क्यू, यहाँ पर आएगा पी, तो यहाँ पे आएगा क्यू, यहाँ पर आएगा पी, ठीक है। दिखने में छोटी सी मिस्टेक लग रही होगी लेकिन पूरा क्वेश्चन गलत हो जाएगा उसका, ठीक है। तो हमें थोड़ा माइनस प्लस का ध्यान रखना है। अब हम देखो इनमें क्या कॉमन है, इनमें ए आर कॉमन है, तो ये बचेगा R minus one which is equal to, इनमें डी कॉमन है, आर माइनस वन, माइनस को अंदर सेट करो, माइनस क्यू प्लस वन, और मैं डी वन से वन कैंसिल, तो A R R minus one which is equal to R minus Q D. आप इसको रिलेशन फाइव बोल लो और इसको रिलेशन फोर बोल लो, इन दोनों को डिवाइड कर दो, dividing four and five we get, इन दोनों को डिवाइड करोगे तो A R minus one upon A R R minus one which is equal to Q minus P upon में R minus Q D D, तो डी से डी कैंसल, ए से A cancel, R minus one से आर माइनस कैंसल, तो one upon R which is equal to Q minus P upon में आर माइनस क्यू, यहाँ से हो जाएगा R which is equal to, दोनों का रेसिप्रोकल कर दो तो आर माइनस क्यू अपॉन में क्यू माइनस पी। ये कोई सा भी ऑप्शन मैच नहीं कर रहा, देखना पड़ेगा एक मिनट। अब जो ऊपर से माइनस कॉमन करो आप तो ये हो जाएगा क्यू माइनस आर, नीचे से माइनस कॉमन करो पी माइनस क्यू, तो ये हो जाएगा क्यू माइनस आर अपॉन में पी माइनस क्यू। अब आप देखो तो ये वाला ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है।
Next question number nine है, the value of nine raise to power one upon three, nine raise to power one upon nine, nine raise to power one upon twenty seven up to infinity is. मतलब इन, मतलब हमको इस, इस चीज़ की वैल्यू निकालनी है, नाइन अपॉन नाइन के power one by three, nine के power one by nine, nine के power one by twenty seven and up to so on, कहाँ तक, इन्फिनिटी तक। तो आप देखो when bases are same powers are added, तो आप इनके पावर्स को ऐड कर दो, तो नाइन की power one upon three, one upon nine, one upon twenty seven and up to so on infinity. तो अब देखो यहाँ पर one upon three plus one upon nine plus one upon twenty seven and up to so on infinity, ये सीरीज किसमें है, आप ध्यान से देखो, ये जो सीरीज है ना ये जीपी में है। आप चेक करना तो कर लो। आप देखो सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो, one upon nine, one upon three, तो ये हो जाएगा थ्री, तो ये हो गया वन अपॉन थ्री। इसी तरह से आप थर्ड टर्म को सेकेंड टर्म से डिवाइड करोगे, one upon twenty seven, one upon nine, इसको भी कैंसिल होगा थ्री, तो ये हो जाएगा one upon three, one upon three. तो आप देख रहे हो रेशियो सेम आ रहा है। अगर रेशियो सेम आए तो सीरीज किसमें हो जाता है, जीपी में हो जाता है। तो यहाँ पे जीपी का सम का फॉर्मूला लगा दो, कौन सा वाला, इन्फिनिटी वाला, क्योंकि आप कहाँ तक सम कर रहे हो, इन्फिनिटी तक, इसलिए तो इसका फॉर्मूला होता है A upon one minus R. तो अब देखो ए क्या है, वन अपॉन थ्री, आर क्या है, अब देख लो रेशियो क्या है, वन अपॉन थ्री, रिप्लेस कर दो यहाँ पर, तो ये हो जाएगा one upon three upon one minus one upon three, इसको इधर थ्री माइनस वन अपॉन में ये दोनों, तो थ्री से three cancel, one upon three minus one two, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी वन अपॉन टू। यहाँ पर रिप्लेस कर दो तो नाइन की power one upon two, that is one upon two को मतलब स्क्वायर रूट ऑफ नाइन, और स्क्वायर रूट ऑफ नाइन क्या होता है, थ्री, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, तो आप देखो एक बार फिर हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन है, the sum of an infinite GP is four. मतलब एक जीपी है, इनफाइनाइट जीपी है जिनका सम फोर दिया हुआ है, दैट इज एस इन्फिनिटी हमें फोर दिया हुआ है, and the sum of the cube of its term is ninety two.
एक जीपी है, कौन सा जीपी? जीपी कैसा होता है हमारा? A, A R, A R square, A R cube, A R raise to power four and up to so on. ऐसा जीपी होता है, ऐसा ही जीपी होता है ना हमारे पास। हमें जीपी तो ऐसे ही होता है। तो आप देखो हमें क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है sum of cubes of its term which is equal to 92। Sum of cubes of its term मतलब जो जीपी के टर्म्स है उनका क्यूब करो, यही टर्म्स है ना जीपी के, अब इनका क्यूब करो, ए का क्यूब, ए आर का क्यूब, ए आर स्क्वायर का क्यूब, ए आर क्यूब का cube and up to so on करते जाओ। इनका सम, इनका सम, सम कर दो, क्या दिया हुआ है 92। और ये कहाँ तक जा रहा है? इन्फिनिटी तक जा रहा है। क्यों इन्फिनिटी तक क्यों जा रहा है भैया? अब देखो हमारे पास क्या दिया हुआ था, जो जीपी था वो इनफाइन, इनफाइनाइट जीपी था। अब देखो बोला क्या है, the sum of the cube of its, of its term, मतलब इस जीपी के टर्म का क्यूब, और जीपी में कितने टर्म्स थे? इनफाइनाइट, तो इसलिए यहाँ पे भी इनफाइनाइट टर्म्स आएंगे। ठीक है, I hope आपको कोई इशू नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं। तो आप देखो आप क्यूब कर दो इनका, तो ए क्यूब प्लस यहाँ पे क्या हो गया, पावर्स डिस्ट्रीब्यूट, इसको अलग से इसको अलग से, तो ये हो जाएगा ए क्यूब आर क्यूब, इसको यहाँ पे ए क्यूब इसको दोगे तो क्या होगा, पावर्स मल्टीप्लाई होते हैं, तो टू इंटू थ्री सिक्स, तो A raise sorry R raise to power six plus A cube multiply करो R raise to power nine and up to so on infinity which is equal to 92। ठीक है, अब आप ध्यान से देखो ये जो सीरीज है ना ये जीपी में है। अब ध्यान से देखो ये जो सीरीज है ये जीपी में, आप नहीं विश्वास हो रहा आप चेक कर लो, सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो, ए क्यूब अपॉन में R cube, sorry A cube R cube upon में ए क्यूब, तो ए क्यूब से ए क्यूब कैंसिल, ये हो जाएगा आर क्यूब। इसी तरह से आप इन दोनों को डिवाइड करो थर्ड टर्म को सेकेंड टर्म से, तो A cube R raise to power six upon में R A cube R cube, तो ए क्यूब से A cube cancel, when bases are same powers are subtracted, six minus three three हो जाएगा, तो ये हो गया आर क्यूब। ठीक है, इसी तरह से आप इन दोनों को डिवाइड करोगे तो भी आर क्यूब आएगा। तो आप देख रहे हो रेशियो सेम आ रहा है, अगर रेशियो सेम आए तो सीरीज किस में हो जाता है, जीपी में हो जाता है। तो आप यहाँ पे जीपी का फाइनाइट टर्म्स वाला फॉर्मूला लगा दो, क्या होता है A upon one minus R, यहाँ पे ए क्या है, ए है ए क्यूब, are है आर क्यूब, तो ये हो गया ए क्यूब अपॉन में one minus R cube which is equal to 92। और एस इन्फिनिटी का फॉर्मूला है A upon one minus R which is equal to four, तो ए विच इज इक्वल टू, इसको आप इधर लेकर आओगे तो four into मतलब a equal to four into one minus r. तो ए क्यूब के जगह आप ये रिप्लेस कर दो, तो four into one minus r का होल क्यूब अपॉन में फोर का क्यूब करोगे सिक्सटी फोर हो जाएगा। ठीक है, फोर का क्यूब किया sixty four, r minus one का क्यूब किया r minus one cube upon में वन माइनस are का, sorry one minus r cube which is equal to ninety two. ठीक है, अब आप देखो नाइन्टी फोर से कैंसिल करोगे तो ये कितनी बार में चला जाएगा, मेरे हिसाब से ट्वेंटी थ्री, हाँ ट्वेंटी थ्री, फोर से कैंसिल करा तो यहाँ पे सिक्सटीन आएगा। अब तो कैंसिल नहीं होगा, नहीं। अब आप देखो यहाँ पे a cube minus b cube क्या होता है, a cube minus b cube होता है a minus b into a square plus a b plus b square. तो ये हो जाएगा sixteen, sixteen one minus r, r का होल क्यूब अपॉन में यहाँ पे आप a cube minus b cube लगाओ। अब देखो वन को वन का क्यूब लिख सकते हो ना, और ये आर क्यूब, यहाँ पे ए माइनस बी का whole cube, sorry a cube minus b cube लगाओ, तो a cube minus b cube क्या होता है, ए माइनस बी, तो ये हो जाएगा one minus r into a square plus a b plus b square, one का स्क्वायर वन, फिर ए बी, इन दोनों का product r into one r और फिर इसका स्क्वायर are square. ठीक है, तो आप देखो वन माइनस are से ये कैंसिल, तो यहाँ पे हो गया square which is equal to twenty three. अब आप देखो ये हो गया sixteen upon one minus r का होल स्क्वायर और ये हो जाएगा अपॉन में one plus r r square which is equal to twenty three. इसको आप इधर मल्टीप्लाई करो सिक्सटीन और यहाँ पे आप ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगा दो। ए माइनस बी का होल स्क्वायर होता है a square minus two a b plus b square, तो ये हो जाएगा वन का square one minus two a b, तो माइनस टू are, इन दोनों का प्रोडक्ट और उसके साथ लगाओ टू, तो आर इंटू वन are और लगाया माइनस टू तो माइनस टू are और फिर इसका square r square which is equal to twenty three into one plus r plus r square. ठीक है, I hope आपको यहाँ तक तो कोई इशू नहीं हुआ होगा। अब आप सॉल्व करो, बस सॉल्व भी करना है यहाँ पे हमें। तो sixteen into one sixteen minus sixteen into two r thirty two r और इसको इसके साथ तो प्लस में हो जाएगा sixteen r square which is equal to twenty three twenty three r plus में ट्वेंटी थ्री आर स्क्वायर.
ठीक है, इसको आप उधर सारे को उधर शिफ्ट कर लो तो ये हो जाएगा twenty three r square minus sixteen, ये हो जाएगा सेवन are square, ये हो जाएगा सेवन are square. सही हूँ ना मैं? बिल्कुल सही। इसको उधर तो ट्वेंटी थ्री माइनस ये उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, क्या है थर्टी टू, थर्टी टू है ना, फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव बन रहा है ये तो, हम्म, fifty five r, fifty five r और ये इधर जाएगा तो प्लस का सेवन इक्वल टू ज़ीरो, तो seven into seven forty nine r square ही बन रहा है। ये मिडिल वाला टर्म ज़्यादा ही बड़ा नहीं आ गया, ये उन्होंने कुछ मिस्टेक तो नहीं करा है, सब तो सही ही जा रहा है। ए क्यूब, फोर का क्यूब करोगे तो क्या सिक्सटी फोर ही आता है? फोर का क्यूब, हाँ सिक्सटी फोर ही आता है, ठीक है। और नाइन्टी टू को हम डिवाइड करेंगे फोर से तो क्या आएगा, ठीक है ट्वेंटी थ्री ही आएगा, फिर तो कैंसिल नहीं होने वाला, वन माइनस, ठीक है। अब अब देखो ये मिडिल टर्म स्प्लिट, यहाँ पे तो मिडिल टर्म स्प्लिटिंग तो हम नहीं लगा कर पाएंगे क्योंकि यहाँ पे मिडिल टर्म स्प्लिट तो नहीं होगा, तो आप डायरेक्ट फार्मूला ही लगा दो। और फार्मूला क्या बोलता है, a x square plus b x plus c equal to zero अगर इक्वेशन रहे तो अगर हमें एक्स निकालना हो तो फार्मूला होता है x equal to minus b plus minus square root of b square minus four a c upon two a. आप यहाँ से कंपेयर करो, ए क्या है, ए है सेवन, बी है फिफ्टी फाइव और सी है सेवन, ठीक है। यहाँ पर रिप्लेस कर दो तो आर हो जाएगा minus b minus seven plus minus square root of b square, तो फिफ्टी फाइव का स्क्वायर, फिफ्टी फाइव का square minus four a c, four seven a c, seven into seven forty nine upon में टू ए, ए is seven, तो आर की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे माइनस फिफ्टी फाइव आएगा ना, minus fifty five plus minus square root of, ये क्या बनेगा, मैं इसको डायरेक्टली सॉल्व कर देता हूँ with the help of calculator, आप देख लेना एक बार, ठीक है। ये बन रहा है ये क्या बनेगा, ये बनेगा two eight two nine upon में फोर्टीन। और अगर हम इसे भी कैलकुलेट कर दें, ये क्या बनेगा, ये हो जाएगा minus fifty five plus minus, इस, इसको सॉल्व करा कर आ रहा है फिफ्टी थ्री पॉइंट समथिंग, क्या आ रहा है fifty point, fifty three point something. तो अगर हम प्लस वाला सॉल्व करेंगे then तो minus two minus one upon seven, तो कोई भी ऑप्शन नहीं आएगा। आप माइनस वाला सॉल्व कर लो तो minus fifty five minus fifty three point, ये हो जाएगा, क्या हो जाएगा, तब भी इनमें से तो कोई ऑप्शन नहीं मैच कर रहा है। मुझे लग रहा है ना इस क्वेश्चन में ही कुछ इशू है, तो आप देखना आंसर तो मैच नहीं कर रहा। ठीक है, तो शायद से ना, अब आप देख लेना, शायद से क्वेश्चन में ही कुछ इशू है। मैंने चेक भी करा, क्वेश्चन तो सही लिखा है मैंने, तो आप देख लेना क्या मिस्टेक है क्वेश्चन में। बाकी आर तो यही बन रहा है हमारा, तो आप देख लो एक बार, फिर हम नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन है, if the sum of first two terms of an infinite GP is one and every term is twice the sum of all the successive terms, then its first term is. अब देखो हमसे क्या पूछा है, फर्स्ट टर्म पूछा है। फर्स्ट टर्म का मतलब है हमें ए निकालना है यहाँ पर, ठीक है, हमें ए निकालना। और पहले आप देखो स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं, पहले हमें पता चल गया क्या निकालना है, ए निकालना है। और आगे क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि sum of first two term, और जीपी कैसा, इनफाइनाइट जीपी है। जीपी कैसा होता है, जीपी ऐसा होता है ना, A, A R, A R square, A R cube and up to so on चलता जाता है। तो sum of first two term, first two terms मतलब A one plus A two का सम हमें दिया हुआ है वन, ठीक है। And every term is twice the term, twice the term of twice the sum of all successive term. Successive terms का मतलब मैं समझाता हूँ। अब देखो अगर जीपी में ऐसे टर्म, मतलब जीपी के टर्म्स कैसे होते हैं, A one, A two, A three ऐसे होता है ना, ये होता है ए वन, ये होता है ए टू, ये होता है ए थ्री, ये होता है A four and up to so on, ऐसे होते। तो एवरी टर्म, हर टर्म, हर टर्म मतलब कि आप कोई सा भी टर्म उठा लो, जैसे हमने ए टू उठा लिया तो ए टू किसके इक्वल होगा, ए टू is, is मतलब Is equal to twice, twice मतलब two into sum of all successive term. Sum of all successive term का मतलब है ए टू के आगे जितने भी टर्म है उनका सम। तो ए टू के आगे जितने टर्म्स हम उनका सम कर दो, दैट इज इट, ठीक है, कुछ ऐसा, ठीक है। अगर आप ए थ्री उठाओगे तो ए थ्री किसके इक्वल होगा, A three which is equal to two into A three के आगे जितने टर्म्स है, ए थ्री के आगे कितने ये टर्म्स आ रहे हैं, तो A four plus A five plus A six and up to so on, कुछ ऐसा कह रहा है, बोल रहा है, ठीक है। तो हमें ना ए निकालना है, निकालते हैं। तो आप देखो यहाँ से हमें ए वन क्या मिलेगा, ए वन हो जाएगा one minus A two, A one मतलब ए, ए टू मतलब ए आर, ठीक है, तो A equal to one minus A R, ठीक है, ठीक है भैया, ठीक है। अब आप देखो, आप ना ये वाला रिलेशन ले लो, A one which is equal to, A one क्या होता है, ए वन किसके इक्वल होगा, टू टाइम्स ए वन के आगे जितने टर्म्स है, ये सारे ए वन के आगे हैं, तो A one is which is equal to two into A two plus A three and up to so on, ठीक है। अब देखो ये वाला लाइन यही कह रहा था कि हर term is twice the sum of all the successive term, मतलब हर टर्म इक्वल होगा टू इंटू उसके जित सम, मतलब उसके आगे जितने भी टर्म्स हैं उनका सम के इक्वल, ठीक है। तो आप देखो ए वन किसके इक्वल है, two into A two plus A three plus A four and up to so on, ठीक है। अब देखो ए वन क्या होता है, ए वन होता है A, A two, A two होता है ए आर, ए थ्री होता है A R square, A four होता है A R cube and up to so on infinity. ये आएंगे इन्फिनिटी तक, क्यों? क्योंकि इस वाले जीपी में कितने टर्म्स थे, इनफाइनाइट टर्म्स थे, ठीक है, इसलिए तो ए वन के आगे कितने टर्म्स होंगे, इनफाइनाइट टर्म्स होंगे, ऑब्वियस सी बात है। ए, अब आप देखो इनमें क्या कॉमन है, ए कॉमन है और आर भी कॉमन है, पीछे रह जाएगा one plus R square plus R plus R square and up to so on infinity, ठीक है। अब देखो ए से ए कैंसिल हो जाएगा क्योंकि ए जीरो नहीं हो सकता। जीपी की खासियत होती है कि उसके कोई भी टर्म जीरो नहीं होते। क्यों नहीं होते भैया? अगर जीरो हो गया ना, मान लो अब जैसे ए जीरो हो गया तो हम रेशियो कैसे निकालते हैं, ए आर अपॉन में, अगर ए जीरो हुआ तो सारा ही टर्म जीरो हो जाएगा, और अगर सारा टर्म जीरो हो गया तो जीपी में तो नहीं होने वाला है वो। वो कैसे भैया, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ठीक है। तो आप जीरो अपॉन में जीरो करोगे, जीरो अपॉन जीरो धमाका हो जाएगा, क्या होगा, दिक्कत हो जाएगी। जीरो अपॉन में जीरो डिफाइंड नहीं होता, ठीक है। तो इसलिए किस जीपी के हर मतलब उनका ए और आर कभी जीरो नहीं होता।
तो one which is equal to R, और आप देखो ये जीपी बन रही है। आप सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो, R upon one R, third term को सेकेंड से डिवाइड करो, R square upon R R. अब देखो रेशियो सेम आ रही है, तो ये सीरीज किसमें हो जाएगा, जीपी में हो जाएगा। और अगर सीरीज मतलब ये सीरीज किसमें है, जीपी में है, और जीपी का सम का फॉर्मूला क्या होता है इनफाइनाइट टर्म्स तक, ये होता है A upon one minus R. तो अब देखो यहाँ पे ए क्या है, वन है, और आर क्या है, आर होता है कॉमन रेशियो, क्या आ रहा है, आर आ रहा है, रिप्लेस करो तो one upon one minus R, इसको इधर मल्टीप्लाई करो, one minus R into one, one minus R which is equal to R, इस आर को इधर ले आओ तो one which is equal to R plus R, तो ये हो जाएगा one which is equal to two R, तो यहाँ से आर की वैल्यू हो जाएगी, इस टू को नीचे ले आओ तो वन अपॉन टू, आर की वैल्यू क्या आ गई, वन अपॉन टू। इसको आप इधर ही ले आओ तो A plus A R which is equal to one, हमें बेसिकली ए निकालना था तो ए को कॉमन करो, पीछे रह जाएगा one, one plus R which is equal to one, A one, R की वैल्यू है one upon two which is equal to one, तो ए एलसीएम ले लो आप यहाँ से, ये हो जाएगा टू इंटू वन टू, और इसको इधर वन अपॉन में two into one two which is equal to one, A ये हो जाएगा two plus one three upon two which is equal to one, इस टू को इधर तो A which is equal to two upon three, तो ए की वैल्यू आ गई टू अपॉन थ्री, तो ये हो जाएगा। ठीक है, तो आप देखो एक बार फिर हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, the nth term of a GP is one twenty eight, nth term of a GP is one twenty eight, nth term को हम किससे डिनोट करते हैं, ए एन से, ए एन है हमारा one twenty eight. The sum of its n term is two two five. Sum of its n term, n terms का सम को हम किससे डिनोट करते हैं, एस एन से। एस एन क्या दिया हुआ है, टू टू फाइव, आर दिया हुआ है, common ratio is two, R दिया हुआ है हमें टू, कहाँ लिखूँ कहाँ लिखूँ, यहाँ लिख देता हूँ, आर इक्वल टू टू है। ठीक है, अब अब देखो ए एन क्या होता है, ए एन होता है A R raise to power N minus one, A into R raise to power N minus one which is equal to one twenty eight. हमें ए ही निकालना है। ठीक है, ठीक है भैया, ठीक है, तो ए तो है ही नहीं, तो हम इस, इसे तो इस, इसकी मदद से तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे। अच्छा, एस एन का यूज़ करते हैं। एस एन क्या होता है, एस एन होता है A R raise to power N minus one upon R minus one. तो ए तो नहीं पता, r raise to power n minus one upon में r minus one which is equal to two two five, r है टू तो a two raise to power n minus one upon two minus one which is equal to two two five, a two raise to power n minus one, two minus one one, तो which is equal to two two five. अब आप देखो यहाँ पे रिप्लेस करो टू को, तो ये हो जाएगा a into two raise to power n minus one which is equal to one twenty eight. दोनों साइड आप टू से मल्टीप्लाई कर दो, दोनों साइड टू से मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा two raise to power n minus one into two और ये हो गया one twenty eight into two. ये हो जाएगा a into two raise, when bases are same powers are added, तो n minus one plus one, तो ये वन से वन कैंसिल, तो ये हो गया two raise to power n which is equal to two fifty six, one twenty eight into two, two fifty six. तो a raise to power a into two raise to power n की वैल्यू हो गई टू फिफ्टी सिक्स। मल्टीप्लाई करो यहाँ पे आप एक बार, a into two raise to power n minus a which is equal to two two five, ठीक है। अब देखो आप a into two raise to power n की वैल्यू है two five six minus a which is equal to two two five, और इसको आप इधर लेकर आ जाओ, उस मिस्टेक कर दी क्या मैंने, minus a equal to two two five minus two five six, तो ये हो जाएगा minus a which is equal to minus thirty one, minus thirty one, तो माइनस से minus cancel, a which is equal to thirty one. मेरी तो ए की वैल्यू थर्टी वन आ रही। मैं एक बार क्वेश्चन चेक कर लूँ, अब क्या दिक्कत हो गई। The nth term of a GP is 128, n term तक का सम है 225, कॉमन रेशियो है 2। हमसे फर्स्ट टर्म पूछा है, a into r is to power n 128, 128 into 2 सही है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। 2 माइनस वन, दोनों साइड हमने करा 2 से मल्टीप्लाई, ठीक है, ठीक है।
मैं एक बार चेक कर लेता हूँ कि कहीं सॉल्व करने में मुझे लग रहा है ना ये सम ही गलत दिया हुआ है। आप देखो हमने यहाँ से ए की वैल्यू निकाली, यहाँ से निकाली, ये इक्वेशन ही सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, ठीक है। मुझे लग रहा है इस वाले भी क्वेश्चन में कुछ इशू है, आप इसे भी चेक कर लेना एक बार।